नमस्कार दोस्तों, मैं सीमा डेमन मेरे इस यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। कौन सी राशि वाले जातक बहुत ही बुद्धिमान होते हैं, उनका आईक्यू लेवल बहुत अधिक हाई होता है, जिस भी कार्य में वह हाथ डालते हैं उसे पूरा करके छोड़ते हैं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे। वैसे तो हमारी बारह राशियां होती है और हर राशि का स्वभाव अलग होता है, लेकिन राशियों पर बहुत अधिक डिपेंड करता है कि आपका दिमाग कितना तेज चलता है, क्योंकि सब कुछ इम्पैक्ट हमारा राशियों पर ही डिपेंड करता है। तो चलिए आइए जानते हैं दोस्तों, कौन सी ऐसी राशि वाले जातक है जो कि बहुत अधिक बुद्धिमान होते हैं। सबसे पहले मैं बात करती हूँ मेष राशि वाले जातकों के बारे में। मेष राशि वाले जातक बहुत ही सतर्क प्रवृत्ति के होते हैं। यह लोग हमेशा सकारात्मक माहौल देते हैं और जिस भी काम को ये हाथ में लेते हैं उसे पूरा करके छोड़ते हैं। इनका राशि स्वामी मंगल होता है, जिसका स्वभाव बहुत अधिक तेज होता है, जिसके कारण इनका दिमाग भी बहुत अधिक तेज होता है। इनका आईक्यू लेवल भी बहुत अधिक अच्छा तेज होता है और ये मैनेजमेंट के कार्यों को बहुत ही निपुणता के साथ करते हैं और हर कार्य को मैनेज करते हुए यह बहुत अधिक अच्छा कार्य करते हैं अपने क्षेत्र में। और बुद्धिमत्ता की श्रेणी में यदि देखा जाए तो सबसे श्रेष्ठ राशि मेष राशि वाले जातक कहलाते हैं। दूसरी राशि वाले के बात में मैं बात करूंगी वृश्चिक राशि वाले जातकों के बारे में। इनका राशि स्वामी भी मंगल होता है, जिसके कारण इनका दिमाग बहुत अधिक तेज चलता है। वृश्चिक राशि के लोग हर चीज को बड़े ही ध्यान से करने वाले होते हैं। इस राशि के लोग अपने आप काम पर बहुत फोकस रखते हैं और हर बात को लेकर सतर्कता बरतते हैं। इन लोगों को किसी भी तरह से बेवकूफ नहीं बनाया जा सकता है दोस्तों। इनका भी बुद्धिमत्ता की श्रेणी में यह भी श्रेष्ठ राशि कहलाती है। अब मैं बात करती हूँ तीसरी राशि वाले जातकों के बारे में। मिथुन राशि। मिथुन राशि का राशि स्वामी ही खुद बुध ग्रह होता है, इसलिए इनका दिमाग भी बहुत अधिक तेज चलता है। मिथुन राशि के लोग अच्छे वक्ता होते हैं, साथ में ही यह लोग बहुत ही बुद्धिमान होते हैं। इन लोगों के बारे में कहा जाता है कि ये मैथ्स में बहुत अधिक अच्छे होते हैं, बैंक मैनेजर, अच्छे अर्थशास्त्री भी यह अपने जीवन में बनते हैं। दोस्तों, आप मिथुन राशि के जातक हैं तो बुध ग्रह का प्लेसमेंट भी आपको देखना होगा। यदि आपकी कुंडली में बुध ग्रह अच्छी अवस्था में है तो आपका आईक्यू लेवल बहुत अधिक अच्छा होगा, आपका दिमाग बहुत अधिक अच्छा चलेगा, हर चीज आपको फटाफट याद होगी और जो भी कार्य आप करेंगे उसमें आप निपुण अवश्य होंगे। दोस्तों, चौथी राशि के बारे में मैं बात करती हूँ कन्या राशि वाले जातकों के बारे में। कन्या राशि का राशि स्वामी भी बुध ग्रह होता है, इसलिए यह जातक भी बहुत अधिक बुद्धिमान होते हैं। दोस्तों, यह भी अपने कार्य में बहुत अधिक निपुण होते हैं, जिस भी कार्य में हाथ डालते हैं उसको पूरा करके ही छोड़ते हैं। दोस्तों, इनकी याददाश्त बहुत अधिक तेज होती है। यदि इनकी कुंडली में बुध ग्रह अच्छी अवस्था में है, उनकी पावर अच्छी है, तो यह हर किसी वाद विवाद में प्रथम अवश्य आते हैं। इसलिए कन्या राशि वाले जातक भी बहुत अधिक बुद्धिमान होते हैं। अब मैं बात करती हूँ कुंभ राशि वाले जातकों के बारे में। कुंभ राशि के लोग बहुत ही परिपक्व विचारों वाले होते हैं। यह लोग जो भी बोलते हैं खुद से सोच विचार करके बोलते हैं। इनकी हर विषय में गहरी और अच्छी समझ होती है। इनका राशि स्वामी शनि ग्रह होता है, इसलिए यह न्याय प्रिय भी होते हैं और यह बहुत ही बुद्धिमान होते हैं। हर कार्य को बहुत ही सोच विचार के यह करते हैं, यानी कि हर कार्य को यह दिमाग लगाकर अवश्य करते हैं और टेक्निकल क्षेत्र में यह अपना बहुत अधिक अच्छा नाम कमाते हैं। यदि इनकी कुंडली में शनि ग्रह अच्छा हो, उसकी पावर अच्छी हो और प्लेसमेंट अच्छा हो। दोस्तों, मैं ऐसा नहीं कहती हूँ कि अन्य राशि वाले जातक बुद्धिमान नहीं होते हैं, वह भी बुद्धिमान होते हैं, लेकिन इन राशि की तुलना में यह राशि वाले जातक अधिक बुद्धिमान होते हैं, क्योंकि इनका राशि स्वामी बहुत अधिक प्रभाव इन राशियों पर करता है। दोस्तों, I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। यदि वीडियो पसंद आया तो इसे आप लाइक ज़रूर करें और दूसरों के साथ भी इसे शेयर अवश्य करें दोस्तों। और यदि पहली बार मेरे इस चैनल पर आप आए हैं तो इसे आप सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें, ताकि एस्ट्रोलॉजी से रिलेटेड आपको बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारियाँ प्राप्त हो सके दोस्तों। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कोई इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you and bye bye.